Well guys, अगर आप एक hand blender लेना चाहते हो, पर थोड़े से confused हो, because ना market में आपको काफी सारे hand blenders मिलते हैं, but don't worry, in today's video मैं आपको आपके लिए perfect hand blender बताने वाला हूँ, किस weightage वाला hand blender आपके किस-किस काम आ सकता है, चाहे आपको puri करनी हो, whisking करनी हो, chopping करनी हो, सारे काम करवा ब्लेंडर से, अब in today's video मैं आपको top 5 best hand blenders in India 2023 बताने वाला हूँ, जो कि लगबग 1000 से 2000 के बीच में आ जाते हैं, इसके साथ-साथ मैं आपको complete information दे दूँगा, कौन से hand blender आपको क्यों purchase करना है, वल, अगर आप e-trotra app पर नए हो, तो subscribe कर दो, नीचे पहले करने उसको दब तो आप 300 watt तक का कोई भी hand blender purchase कर सकते हो, उससे उपर जाने की आपको कोई ज़रूत नहीं, बट अगर आप चाते हो, आप hand blender की ही help से, chopping भी कर पाओ, या whisking, puri, mixing, जो भी करना है, वो आप जादा food के साथ करते हो, लंबे समय तक चलाना चाते हो, hand blender को, तो आपको 500 watt या फिर 1000 watt तक के hand blenders को purchase करना है, इसके अलावा, कुछ hand blenders ना आपको multiple attachments के साथ मिलते हैं, बट वहाँ पर आपको make sure करना है कि उनका build काफी जादा ठीक हो, because अगर वो तूट जाएं, तो आप उन्हें अलग से purchase नहीं कर सकते, so it's a very big thing, so that मैं जो आपको 5 hand blenders बता रहो ना, काफी ज Start the list of the best blender in India 2023, जहां पर number 5 पर आता है, बजाच की तरफ से, HB16 hand blender, बजाच का ये जो hand blender है, आपको 300 watt motor के साथ में देखने को मिल जाता है, इसका complete उपर का build, एक hard ABS plastic में आता है, वाइड कलरे के काफी elegant look में आता है, आपको इसका जो blending attachment है, वो steel में देखने को मिल जाता है, त कई blenders में ये detachable नहीं आता, so that cleaning में काफी दिक्कत रहती है, blender खड़ाब होने के chances बढ़ जाते हैं, बट यहां पर आपको detachable मिल जाता है, इसके साथ आपको in total 2 years of warranty मिल जाती है, प्राइस की बात करूं केवल 1300 रुपे में आ जाता है और केवल 95 रुपीज देके आप warranty extend भी क करवा सकते हो, बाकि आपको पांचो blenders की links description में मिल जाएंगी, जाके check out कर सकते हो, now guys, हमसी 4th one, which is lifelong regalia plus, यार lifelong का ये जो hand blender है न, ये भी 300 watt weightage के साथ ही आता है, बटना यहां पर आपको multiple attachments मिल जाते हैं, सबसे पहले build की बात करूं, तो full ABS build में आता है, ये भी आपको detachable design मे इक beaker मिल जाता है, तो ये जो hand blender है आपके लिए, whisking, puri, chopping, आसानी से कर देता है, meanwhile, एक device खरीद के आप 3-4 काम आराम से कर सकते हो, बट यहां पर जो build है न, वो इतना जादा अच्छा नहीं है, so that ये काफी कम प्राइज में आ जाता है, आपको एक साल की warranty देखने को मिलती है, and 1600 रुपीज के आसपास ही आपको मिल जाता है on Amazon, अगर आपको low budget में एक multiple attachment वाला hand blender लेना है, तो आप ये ले सकते हो, बट मैं आपको बिलकुल recommend नहीं करता, because the build is not that good, now guys, एक हम जी 3rd one, which is, can't stainless steel hand blender, can't का ये जो hand blender है na, completely stainless steel में आता है, but don't worry, double layer protection में आता है, तो ऐसा ब 400 watt की power motor मिल जाती है, आपको variable speed controls मिल जाते है, इसका जो shaft है, वो भी detachable आता है, तो cleaning में काफी आसानी रहती है, आपको on-off switch उपर की तरफ मिल जाता है, and इसकी जो noise है, वो भी काफी low है, अब यार अगर आपको build wise the best hand blender चीए, आप चाहते हो, blender भले ही अंदर से खराब हो जा then आँख बंद करके इस वाले hand blender को ले लेना, 1400 रुपीज में आपको value for money blender मिल जाता है, now guys, here comes the second one, which is inalsa 1000 watt hand blender, यार inalsa का ये जो hand blender है ये भी completely stainless steel body में आता है, बट उपर का जो part है, वो थोड़ा सा plastic build में आता है, so that आपको पकटने में गिरिप मिल जाए, यहाँ पर आपको multiple attachments मिल जाते है, like whisker मिल जाता है, and chopper मिल जाता है, साथ में 600 ml का, एक multipurpose beaker मिल जाता है, आपको यहाँ पर variable speed controls मिलते है, साथ की साथ एक turbo speed function मिलता है, just like the mixer, यहाँ पर जो DC motor है, 100% copper motor है, because यह full stainless steel body में आता है, तो बिलकुल washable है, and आपको detachable options मिलते है, तो आप आसानी से safाई भ कर सकते हो, पूरी कर सकते हो, chopping कर सकते हो, मतलब कि आपके काफी काम एक ही device में हो जाते है, price की बात करूँ, 2600 रुपीज के आसपास आ जाता है, तो at number 2, definitely आप इस वाले को check out कर सकते हो, now guys, I'm the last and the best one, which is agaro grand 1000 watt hand blender, यार agaro की तरफ से यह जो hand blender है, आपको full stainless steel body design में देखने क मिलता है, उपर की तरफ का जो part है, style steel का नहीं आता, बट हाँ, variable speed controls इसमें भी मिल जाते हैं, पूरे, अंडलक से two variable speed modes भी मिलते हैं, attachments की बात करूँ, तो आपको एक chopper, एक jar and एक whisker मिल जाता है, यह hand blender भी आपको detachable shaft के साथ देखने को मिलता है, आप यहाँ पर जो values add होती ह ना, वो सबसे पहली जो jar है, वो आपको 900 ml का मिल जाता है, like inalsa वाले से काफी बढ़ा है, almost 1 liter हो जाता है, बाकि जो chopping jar है, वो 600 ml का आता है, बाकि also whisker भी मिल जाता है आपको, वला अगारो की तरफ से यह जो hand blender है ना, इसके साथ आपको same two years की warranty मिल जाती है, and same 2600 rupees में ही आता क्यों है, तो reason simple है, which is value, like inalsa वाले में आपको सब कुछ same मिलता है, but वहां पर आपको जो beaker मिलता है, वो 600 ml का है, वही यहां पर 900 ml का मिल जाता है, but हाँ, look wise भी अगारो वाला थोड़ा सा अच्छा लगता है देखने में, प्रीमियम फिल देता है, बाकि यार, it's all depends on you, जो भी आपको पसंद आता है, वो आप पर्चेस कर सकते हो, मेरी तरफ से highly recommended है, first and second वाले, अगर आपका budget flexible है, then, but अगर आपका budget हजार 1215 रुपे के आसपास है, तो सिर्फ अगर आपको hand blender चीए, can't वाला ले लो, but multiple attachments चाते हो, तो आप lifelong वाला ले सकते हो, well guys, आज की इस वीड पसंद आई, तो like करना, नीचे comments में को बताओ, इन में से कौन सा hand blender आप purchase करने वाले हो, बाकी मैं मिलता हूँ आप लोगों से जल्दी ही किसी नई वीडियो में, किसी नए topic के साथ में,